जब हम पहाडी भाईयों को आरक्षन देने लगे यहाँ बेद खड़ा करने के लिए उन्होंने कहा कि गुर्जरों का आरक्षन चला जाएगा मैं आपको बताने आया हूँ यहाँ पर चौदरी तालीब हुसेन साब भी मुझे मिलने आये थे मेरे घर पर उस वक्त मैंने कहा था नौकरियों में और दाखिलों में गुर्जरों का आरक्षन एक परसंट भी कम करे बगर हम पहाडी भाईयों को आरक्षन देंगे और आज मैं फकर से कह रहा हूँ कि नौकरियों में और तालीम में जो आरक्षन था वो गुर्जरों का जस्का तस रख कर हमने पहाडी भाईयों को आरक्षन देखा दिया पहाडी भी खूसें और गुर्जर भी खूसें और यह लोग कह रहे हैं कि घुर्जर और पहाडी भकरवाल को जो अंदोलन मिला है आरक्षन मिला है रिजर्वेशन मिला है उसको हम हटा देंगे अरे अब्दुल्ला साब आप और उमर छोड़िये आपकी च्वथी पूस्त भी आ जाएगी हम ए आरक्षन को रिजर्वेशन को हताने जाएगे मैं आज कह कर जाता हूं थाना मंडी में भायो बेनों यह आपका अधिकार है इसको कोई नहीं चीन सकता कोई नहीं चीन सकता इतना ही नहीं अभी तो आपको नोक्री में आरक्षन मिला है आप मलीक जी को जिता दिजिए हम प्रमोशन में भी रिजर्वेशन देंगे प्रमोशन में भी रिजर्वेशन आप तो संत्रूष्टों कि हमारे बच्चों को नोक्री मिल जाएगी क्लास वन की अरे क्लास वन सी नोक्री से कुछ नहीं होता इतने सालों से अन्याय हुआ है जब तक पहाड़ी गुर्जर का बच्चा चीफ सेक्रेटरी डीजीपी नहीं बनता तब तक आपका अन्याय दूर नहीं होता और यह प्रमोशन के अन्दर रिजर्वेशन देंगे तो पहाड़ी बच्चे भी गुर्जर बच्चे भी बकरवालों के बच्चे भी चीफ सेक्रेटरी और डीजीपी बन पाएंगे यहां दूर दराज के ख्षेत्र में टैलेंट नहीं है ऐसा नहीं हमारे बच्चे भी इस्वर ने हमें भी इतनी ही अकल दी है जितनी बड़े-बड़े सहरों में हैं मगर यहां ट्रेनिंग का भाव है मैं आज कहकर जाता हूं कमल के निसान पर महर दबा दीजिए पूंच रजोरी में आईएस आईपी एस की परिक्षा के लिए हम ट्रेनिंग सेंटर खोलने जा रहे हैं यह ट्रेनिंग सेंटर खोलेंगे इतना नहीं बच्चे को वहां रहने का खर्च होगा पहाड से आएगा कोई घुर्जर बच्चा वहां जाएगा खर्च होगा उसको हर साल दस जार रूपिय का वजीफा देने का काम भी हमारी सरकार करें अगर इनकी अच्छी ट्रेनिंग हो गई इनको अच्छे से पढ़ाया लिखाया गया स्कील का ट्रेनिंग हुआ इंटर्यू देने का ट्रेनिंग हुआ तो बच्चा आसानी से IS IPS बन पाएगा और जम्मू कस्मीर छोड़ो कस्मीर से कन्या कुमारी और गुजराच से बंगाल तक हमारे बच्चे IS बन पाएंगे इसकी व्यवस्ता जनाब नरेंद्र मोदी जी करने वाले हैं नरेंद्र मोदी जी भायो वे नो यह लोग कुछ दिया नहीं है और लेने की बात करते हैं यह कहते हैं कि हम रिजर्वेशन का पुनविचार करेंगे मैं फीर से कह कर जाता हूं हम रिजर्वेशन का पुनविचार नहीं करने देंगे बायो बेनो इस बार इस पहाड़ियों पर कमल का फूल खिलाईए एक चुनाव तीन परिवारों का यहां सेहन साहत है उसको खतम करने का चुनाव 75 साल से अब्दुल्ला परिवार गांधी नेरू परिवार और मुप्ति परिवार सासन करें मैं आपको पूछना चाहता हूं आपका अधिकार नहीं है क्या है या नहीं है अब तक जमूरियत को उन्होंने अपने बुटो की AD के नीचे कुचल कर रखा जा मोधी जी ने आने के बाद ग्राम पंचायत के चुनाव कराए तैसिल पंचायत के चुनाव कराए जिला पंचायत के चुनाव कराए और जम्मू कसमीर के 30,000 वा आज जमूरियत के रास्ते पर है वहीं से आने वाले दिनों में MLA, MP और मुख्यमंत्री और मंत्री बनकर निकलेंगे मंत्री बनकर निकलेंगे अब तक मुझे बताईए जरा किस ने ग्राम पंचायत, ब्लोक और डीडीसी के चुनाव रोक कर रखे ये अब्दुल्ला परिवार ने रोक कर रखे ये मुप्ती परिवार ने रोक कर रखा रोक काम नरेंद्र मोधी जिने जमूरियत को घाव तक पहुचाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है नरेंद्र मोधी जीने किया और फारुक साब पहार की वादियों में वोट मांगने तो आते हो, मगर जम्मु कस्मीर आप से हिसाब मांग रहा है, 30 साल तक देशत गर्दी चली, हमारे बच्चे हाथों में मसिन गन लेकर लर दे रहे, सहीद हुए मारे गए, पुलिस की ओर से मरे तो भी हमारे बच्चे बने और देशत गर्दी में मरे तो भी हमारे बच्चे, कौन जम्मेदार हैं, 30 साल में 3000 दिन जम्मु कस्मीर बंद रहा, विकास रुख गया, एक पूरी नस पड़े लिके बगर की हो गई, कौन जम्मेदार हैं, फारुक साब आप और आपका परिवार जम्मेदार है, 90 के दसक में जब यहां देशत गर्दी हुई, तब आप तो इंग्लेंड में ठंडे में मोज मस्ती कर रहे थे, और कस्मीर का युवा रोड पर मारा जाता था, आज भी डरा रहे हैं, कि पहाडों में फीर से देशत गर्दी आएगी, ट हम टेरिरिजम को पहाड में से गाड कर रख देंगे, इनको नहीं पनपने देंगे, नहीं, टेरिरिजम से किसी का भला नहीं हुआ है, अरे फारुक साब, आपने बच्चों के हाथ में बंदुके और मसिन गन पकड़ाई, मोदी जी ने किताबे और कॉम्पीटर पकड़ान पकड़ाएंगे, हम भी मसिन गन पकड़ाएंगे, मगर दैसत गर्दी की नहीं, सुरक सा बल और सेना में स्पेस्यल भरती अभियान कराकर नौकरी दे कर पकड़ाएंगे, यह तरीका होता है, युवाओ को भविश्य को सिवान, और राहूल गांधी, महबत की दुकान की ब तर्मान कहते हैं, कहते हैं, पाकिस्तान के साथ बारता करो, मैं आपको बताता हूँ, जब तक पाकिस्तान टेर्रिजम बन नहीं करेगा, कोई बारता नहीं होगी, बारता होगी, तो मेरे पहाड़ी बच्चों के साथ होगी, पहाड़ी बच्चों के साथ होगी, भाईयों बैनों आज मैं कहने आया हूं यह विनास्कारी एजंडा से बहार निकलना है और यहां पर डेवलप्मेंट लाना है मैं आपको कहने आया हूं भाईयों बैनों एक कॉंग्रेस अब्दुल्ला परिवार और मुप्ति परिवार ने विकास के लिए कुछ नहीं किया विकास के लिए अगर किसी ने किया तो नरेंद्र मोधीज ने किया नरेंद्र मोधीज ने किया हमारा ये नेशनल आईवे 144 से पूंच तक पहुँचाने का काम नरेंद्र मोधिजी ने किया सहादरा सरीप से लेकर बड़ी वैग तक रोड बनाने का काम नरेंद्र मोधिजी ने किया मंगोटा से दरहाल तक हाई स्कूल राजदानी से बिसामोडा तक और गली से सहरदरा सरीप तक पक्की सड़क करने का काम नरेंद्र मोधिजी ने किया है और दो कैबिनेट पहले ही मोधिजी ने ताई किया है कि देश बर के पहाड़ी क्षेत्र में पचास की भी जहां आबादी है वो सारे गाउ मजरे टोले को वो आबादी को पक्की सड़क से जोडने का काम नरेंद्र मोधि सडकार करेगी इसको सबसे बड़ा फाइदा सबसे बड़ा फाइदा हमारे पहाड़ पर होने वाला है भाईयो बेनो सोनी सानुकोट नाकी